हेलो फ्रेंज, मौकी चाले ऐसे समझ्या है जो अगर हो जाए तो आपका खाना पीना दूरबर तो होई जाता है साथ ही बोलने में भी परिशानी होती है और अगर ये जल्दे जल्दे निकलते है तो समझ्या ज्यादा होती है ऐसे में तरल परदात का सेवन ज्यादा करना पीने और पेट सापना होने के कारण होती है तो आपको इन दो चीजों को ध्यान में रखना रखने की जरूरत है इसके अलावा हम आपको इस वीडियो में कुछ टिप्स दे रहे हैं जो चालों से आराम दिर लाने में कारगर है मुलेठी मुलेठी पीश कर उसमें सहत मिला और फिर चाले वाली जगह पर रख दी आपको कुछ देर में जरूराहत में रोई को टीट ट्री ओएल में डूपो कर चाले वाली जगह पर लगा ले फिर दस मिनिट बाद पानी से कुल्ला करके मुं अच्छी तरह से साफ कर दे ग्लीसरीन ग्लीसरीन और भूने हुए जगह पर लगा ले फिर थोड़ी देर बाद साफ पानी से मुझ को साफ कर ले आपको रहत मैसुस होगी इसके अलावा एलोवेरा जोस को भी चालो वाली जगह पर लगा सकते हैं इससे भी तुरंत रहत मिलती है आप चाहे तो एलोवेरा जेल को भी लगा सकते हैं वहीं दे से रहत मैसुस होती है हुँ में जब चाले निकल आए तो एक किलास पानी में एक चम्मस फिट करें मिला ले अब इससे दिन में दो से तीन बार कुल्दा करें हल्दी पानी से भी मूं के चालों से रहत मिलती है बस आपको एक किलास पानी में दो चम्मस हल्दी डाल कर उबाल लेना है फिर ठंडा करके उससे गरारा करना है यह तुरंत असर करेगा थेंक्स फॉर वाचिंग प्लेस लाइक शेर और सब्सक्राइब